हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आर के ऑर्गेनिक्स में। आज हम आपको बताएंगे कि खाद बनाने का सही तरीका क्या है। बहुत शक्तिशाली खाद हम बनाने वाले हैं कम से कम समय में। बन, बने रहिए वीडियो में और मिलते हैं वीडियो के अंत में। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं खेत में जहां हमने गोबर का खाद डलवाया है। ये दो या तीन दिन पहले हमने जो है गोबर का खाद डलवाया है। आप इसमें देख सकते हैं हमने इसमें कितने सूखे पदार्थ मिलाए हैं, जैसे कि कुछ तरह के पत्ते आप देख सकते हैं। ये देखिए, पुराली पत्ती, इस तरह के हमने इसमें बहुत सारे पद, सूखे पदार्थ मिलाए हैं। इससे क्या होगा, जो खाद की ताकत है वो बढ़ेगी और जो पत्ती में सूखे पदार्थ में सबसे ज़्यादा न्यूट्रिएंट होते हैं वो खाद में आ जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है, डिकम्पोज होके खाद को महाशक्तिशाली बनाता है। और आपको एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि आप जहाँ भी खाद डलवाएं, आप गड्ढे में, खत्ते में ना डलवाएं, आप ज़मीन की ऊपरी सतह पर डलवाएं और ज़्यादा मात्रा में ना डलवाएं। आप देख सकते हैं सिर्फ इसकी जो हाइट है, लेंथ है, वो सिर्फ ये दो या दो या तीन फीट है। ऐसे ही आपको डलवाना है। दोस्तों, हम आ चुके हैं जो उस खाद के एक महीने बाद बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी कम मात्रा में ये जो हमने उसमें पुराली या पत्ते सूखा पदार्थ मिलाया था वो कितनी कम मात्रा में रह गया है, वो इसमें डिकम्पोज हो गया है। ये खाद की शक्ति बढ़ाने में लगा हुआ है जो हमने इसमें सूखा पदार्थ मिलाया है। इसके बाद आपको इसमें क्या करना है, एक बार इसे कटिंग यानी फावड़े से इसकी खुदाई कर देनी है, मतलब इसे मिला देना है, मिक्स कर देना है। मिक्स करते टाइम इसमें अगर आपका एक ट्रॉली खाद है तो उसमें पचास किलो राख मिलवा देनी है। उससे क्या होगा, जो राख के न्यूट्रिएंट हैं वो इस खाद को और शक्तिशाली बना देंगे। तो हम आ चुके हैं उस खाद के ऊपर जो इससे पहले हमने खाद दिखाया था, उसके दो महीने बाद बनकर जो तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं ये कितना भुरभुरा और इसका कितना अच्छा रंग आया है, कितना काला रंग है, कितना शक्तिशाली ये खाद जो है बन चुका है। आप देख सकते हैं कितना भुरभुरा ये खाद बन चुका है। आप देख सकते हैं, ध्यान से देखिए, आप देख सकते हैं कितना भुरभुरा जो है ये खाद बन चुका है। जो खाद है ये फुल प्रोसेस जब हमने पहला और ये खाद दिखाया है, ये तीन महीने में बनकर जो है तैयार हो जाएगा। ये था हमारा गोबर का खाद बनाने का फुल प्रोसेस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और हाँ, अगर आप हमसे और फार्मिंग से जुड़ना चाहते हैं, हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। इंस्टाग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। धन्यवाद।